अस्सलाम वालेकुम गुड मॉर्निंग विद्यार्थी मित्रों, कैसे हो बच्चों? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। विद्यार्थी मित्रों, आपका फ़र्स्ट सेम यानी प्रथम सत्र में Janab Qutbuddin Moallim boys primary school online शिक्षण में आपका मैं हार्दिक स्वागत करती हूँ। कक्षा छः, विषय-हिन्दी विषयांग इकाई एक, दयालु शिकारी। यह एक चित्रपाठ है। बच्चों, यह एक चित्रपाठ है। चित्रपाठ किसे कहते हैं? जो चित्र दिया गया है कहानी का, उससे हमें कहानी का चित्रण करना है, निरूपण करना है। कहानी नंबर एक। यहाँ पे इकाई एक दयालु शिकारी में चार कहानी है, उसमें से हम आज कहानी देखेंगे दयालु शिकारी। कहानी नंबर एक, दिनांक है तेईस छः इक्कीस। तो चलो बच्चों, आज हम कहानी देखेंगे। तो विद्यार्थी मित्रों, यहाँ पे तुम चित्र देखते हो, बराबर? तो यह चित्र नौ चित्र है, यहाँ पे कितने हैं? नौ है। तो ये इस चित्र में चित्रपाठ में हिरण का शिकार करने के लिए शिकारी जंगल में गया। हिरनी ने एक छोटे, यहाँ पे इसकी प्रस्तावना बोल रही हूँ कि इस इस चित्रपाठ में हिरण का शिकार करने के लिए एक शिकारी जंगल में गया। शिकारी ने एक छोटे शावक को जन्म दिया। उसी समय वह शिकारी की गोली का निशाना बन जाती है। कौन? हिरनी। शिकारी के, हिरनी के पास आता है, देखता है कि गोली टांग में लगी थी। वह पछताता है। वह हिरनी और उसके बच्चों को डॉक्टर के पास ले जाता है। बाद में जंगल में उसी जगह छोड़ आता है। तो इस चित्रपाठ में हमें यह जानना, यह चित्रपाठ से हमें में पशुओं के प्रति मानव का कैसा व्यवहार होना चाहिए और संसार में सभी को जीने का अधिकार, यह बात बताई गई है। तो चलो बच्चों, अब हम कहानी देखेंगे। यहाँ पे देखिए, कहानी में हिरनी कैसी भाग रही थी। तो कहानी का आप निरूपण करते हैं कि एक शिकारी था, ये जो आप चित्र में देख रहे हैं। एक दिन उसे हिरण का मांस खाने की इच्छा हुई। वह बंदूक लेकर जंगल की ओर चल पड़ा। जंगल में मोटी ताजी हिरनी देखी। कैसी? मोटी और ताजी हिरनी देखी। वह दूर से दौड़ती हुई उसकी तरफ आ रही थी।
कौन आ रही थी? हिरनी। शिकारी एक पेड़ के पीछे छिप गया। शिकारी कहाँ छिप गया? एक पेड़ के पीछे। यहाँ पे आप देख रहे हो पेड़ के पीछे छिप गया। और शिक, शिकारी ने हिरनी के ओर निशाना साधा, वो भी आप चित्र में देख रहे हैं। दौड़ती हुई हुई हिरनी निशाने की स्थिति में आते ही शिकारी ने गोली छोड़ी और गोली की आवाज़ सुनकर जंगल में दूसरे हिरन इधर उधर भागने लगे। यह चित्र में आप देख रहे हो। शिकारी हिरनी के पास गया। उसने देखा कि हिरनी ने एक छोटे शावक को जन्म दिया है। शावक यानी हिरनी का बच्चा, छोटे बच्चे को शावक कहते हैं। पशु के छोटे बच्चों को शावक कहते हैं। तो उसने एक छोटे बच्चे को जन्म दिया है। शिकारी की गोली हिरनी की टांग में लगी थी। हिरनी की आंखों में आंसू बह रहे थे। वह दृश्य देखकर शिकारी का दिल भर आया। उसे दया आने लगी। किसे? शिकारी को दया आने लगी। किसके प्रति? हिरनी के प्रति, क्योंकि उसने गोली मारी थी और वो गोली हिरनी की टांग में लगी थी और उसके आँख में से आंसू बह रहे थे और हिरनी ने शावक को जन्म दिया है। आगे देखेंगे हम, जंगल में कुछ ही दूर यह दृश्य देखकर शिकारी का दिल भर आया। उसे बहुत पछतावा हुआ। जंगल में, जंगल से कुछ दूरी पर ही पशुओं का इलाज करने का एक अस्पताल था। क्या था? जंगल से थोड़ी ही दूर पशुओं का इलाज करने का एक अस्पताल था। शिकारी हिरनी को और उसके बच्चे को वहाँ ले जाता है। कहाँ? अस्पताल में। डॉक्टर ने हिरनी की टांग में लगी गोली निकाल दी और घाव पर मरहम लगा दिया। इलाज से इलाज से हिरनी को आराम मिला। डॉक्टर के इलाज से हिरनी को आराम मिला। और शिकारी हिरनी को कहाँ ले गया, कहाँ छोड़ दिया? शिकारी हिरनी को बच्चे के साथ जंगल में वापस छोड़ आया। यह था मानव का पशुओं के प्रति व्यवहार। तो विद्यार्थी मित्रों, यह थी अपनी दयालु शिकारी। इसका शीर्षक है और यह कहानी नंबर एक है, वो हमने चित्र के द्वारा देखिए और समझिए। तो बच्चों, इस कहानी की मैं आपको वर्कशीट दूंगी। इसमें से आपको कहानी आपकी हिंदी की कॉपी में अच्छे अक्षर से आपको लिखना है। तो विद्यार्थी मित्रों, यह था अपना कहानी नंबर एक। तो चलो विद्यार्थी मित्रों, आपको यह मेरा वीडियो पसंद आया होता इसे लाइक कीजिए और अपने चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। धन्यवाद विद्यार्थी मित्रों।